मैं डॉक्टर शाउनक्षा, पीडियाट्रिक काडियाक सर्जेरी का मतलब है बच्चों के रिदय में जो स्ट्रक्चरल डिफेक्ट है उसको ऑपरेशन से रिपैर करना आपको ये तो मालूम ही होगा कि हमारे सीने में जो रिदय धड़कता है उसमें चार चेंबर और चार बड़ी नाली है हमारे देश में एक अजार बच्चे अगर पैदा होते हैं तो उन में से दस को ये कंजनेटल हार्ट डिसेज यानि की पैदाईशी हार्ट की डिफेक्ट होती है इन में से चार बच्चे ऐसे होंगे जिनको जन्म के तुरंद बाद या जन्म के पहले साल में ये रिदय की डिफेक्ट को करेक्ट करना पड़ेगा उसके बज़ाए जीवन शक्य नहीं है बच्चों की रिदय की सर्जरी में क्या स्पेशल है एक तो पहले तो बच्चे है, छोटे है और रिदय हमारा धबगता है इसके लिए हमें एक टीम की आवश्यक्ता रहती है ये टीम में कार्डियलोजिस्ट, कार्डियक सर्जन, intensivist, anesthetist, perfusionist और nurseist का होना जरूरी है इसके अलावा हमें एक infrastructure की जरूरत रहती है जहां पर ये सब बच्चे का operation हो सकता है आपने सुना होगा कि फला फला के बेटे के दिल के परदे में छेदे तो जो common heart की defect है वो है ASD, VSD, tetralogy of fellow, TAPVC, transposition of great arteries और single ventricle इसके अलावा अभी कई सारी heart की defect है जिनके लिए एक treatment की आवश्यक्ता और ज़्यादा तर surgery की आवश्यक्ता रहेगी जब भी आप किसी बच्चे के बारे में सोचते हैं जिसको congenital heart disease है तो Sims Hospital अवश्य याद रखिये अन्त में मैं आप सभी के अच्छे स्वास्ता की प्रार्तना करता हूँ नमस्कार